नीलाचल निवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्र सुभद्राभ्याम जगन्नाथाय ते नमः। प्रिय शिक्षार्थियों, आप सभी का NIOS के स्टूडियो में स्वागत है। आज हम पुनः उच्चतर माध्यमिक कक्षा के वेदाध्ययनम पाठ्यक्रम के अंतर्गत पुस्तक क्रमांक दो अग्निसूक्तम पंचदश पाठ के रूप में भाग चार के अध्ययन हेतु उपस्थित हैं। इस भाग में हम अग्नि के विविध स्वरूपों के बारे में जानेंगे। अग्निसूक्त में अग्नि का क्या वर्णन किया गया, अग्नि के किन स्वरूपों का प्रतिपादन किया गया है, अग्नि के क्या क्या कर्म हैं, कुल अग्नि का परिचय इस सूक्त के माध्यम से हमें प्राप्त हो जाएगा, जो कि ऋग्वेद में प्रथम सूक्त के रूप में अग्नि के लिए प्रतिपादित किया गया है। ब्राह्मण का वाक्य है, अग्निर्वै देवानाम अवमः, ऐसा अर्थात अग्नि सभी देवताओं में प्रथम है, देवताओं में वरेण्य है, देवताओं में अग्रगण्य है अग्नि। सभी वैदिक देवताओं में अग्नि की सर्वाधिक स्तुति प्राप्त होती है, अर्थात अग्नि सभी वैदिक देवताओं में सर्वाधिक स्तुत्य देवता है। ऋग्वेद में 200 सूक्तों में अग्नि की स्तुति की गई है। न केवल ऋग्वेद अपितु यजुर्वेद में भी अग्नि की प्रार्थना पाई जाती है। अग्नि के बारे में स्तुतियाँ यजुर्वेद में भी प्राप्त होते हैं और क्वचित सामवेद में भी प्राप्त होते हैं, स्तुतियाँ प्राप्त होती हैं और अथर्ववेद में भी अग्नि की स्तुति प्राप्त होती है। किंतु ऋग्वेद में सर्वाधिक 200 सूक्तों में अग्नि की स्तुति की गई है और अग्नि को द्यावा पृथ्वी का पुत्र भी कहा जाता है, अर्थात अग्नि द्यावा पृथ्वी का पुत्र है, ऐसा वेदों में अग्नि के विषय में कहा गया है। और अग्नि पृथ्वी स्थानीय देवता है, जैसा कि निरुक्तकार आचार्य यास्क देवताओं के परिचय के क्रम में निरुक्त के सप्तम अध्याय में जो दैवत कांड के नाम से जाना जाता है, उसमें लिखते हैं, अग्नि पृथ्वी स्थान वायुर्वेन्द्रो वा अंतरिक्ष स्थानीय सूर्योद्युस्थानीय, ऐसा। वो लिखते हैं, तिस्रा एव देवता। तीन स्थानों में देवता होते हैं, तीन ही देवता हैं। अग्नि पृथ्वी स्थान का देवता है, वायु इंद्र अंतरिक्ष स्थान के देवता हैं और सूर्य जो स्थान के देवता हैं। ऐसा आचार्य यास्क ने निरुक्त में सम्यक रूप से प्रतिपादित किया है। इसलिए मैं यहाँ आपको बता रहा हूँ कि अग्नि पृथ्वी स्थानीय देवता है, अर्थात पृथ्वी का सबसे निकटवर्ती देव अग्नि है। और अग्नि को हम यूँ भी कह सकते हैं कि मनुष्य लोक से देवताओं तक की सोपान के रूप में अग्नि उपस्थित होता है। अग्नि सोपान जिसको सीढ़ी कहते हैं लोक भाषा में, अग्नि देवताओं तक प्राप्त होने के लिए एक सीढ़ी है। जैसे नदी के दो पार में जाने आने के लिए एक ब्रिज पुल का निर्माण होता है, उसी प्रकार अग्नि भी मनुष्यों और देवताओं के मध्य का सेतु है। अतः अग्नि सर्वाधिक वंदनीय देवता है मनुष्यों के द्वारा। ब्राह्म, इसलिए ब्राह्मण ग्रंथों में अग्नि को सभी देवताओं में प्रथम कहा गया है। जैसा कि ऊपर शीर्षक के रूप में मैंने कहा, अग्निर्वै देवानाम अवमः विष्णु प्रथमः। इस प्रकार संपूर्ण वाक्य है। मैंने केवल अग्निर्वै देवानाम अवमः इसको बताने के लिए यहाँ पर शीर्षक के रूप में इतना उपस्थापित किया। पुनः शास्त्रों में कहा जाता, यज्ञो वै श्रेष्ठतमं कर्म, यज्ञ श्रेष्ठतम कर्म है। तो चार प्रकार के कर्मों की चर्चा वेदादि ग्रंथों में प्राप्त होती है, जिसमें प्रशस्त कर्म, श्रेष्ठ कर्म, श्रेष्ठतम कर्म और एक अप्रशस्त कर्म, प्रशस्त, अप्रशस्त, श्रेष्ठ, श्रेष्ठतम कर्म, ये चार प्रकार के कर्मों की, कर्मों का वर्णन प्राप्त होता है वेदादि ग्रंथों में, जिसमें से यज्ञ को श्रेष्ठतम कर्म कहा गया है। सबसे ज्यादा श्रेष्ठ कर्म यज्ञ के रूप में हमारे पास हैं। और वैदिक दृष्टि में यज्ञ को श्रेष्ठतम कर्म कहा गया है और यज्ञ कहने मात्र से सर्वप्रथम अग्निहोत्र का स्मरण स्वतः ही प्राप्त होता है, जिसके मुख्य देवता अग्नि हैं, क्योंकि यहाँ यज्ञ से तात्पर्य उन वैदिक यागों से है जिनका वर्णन वेदादि ग्रंथों में प्राप्त होता, जो सप्त पाक यज्ञ संस्था, सप्त हविर्यज्ञ संस्था और सप्त सोम यज्ञ संस्था के रूप में उपस्थित होते हैं। तो उसमें सबसे प्रथम वैदिक यागों की गणना में सर्वप्रथम अग्निहोत्र का क्रम आता है, क्योंकि वैदिक याग का अधिकारी उसे कहा गया जिसने अग्निहोत्र का आधान किया, अग्निआधान जिसने संपन्न किया है।
और जिसने अग्न्याधान संपन्न किया, उसको अग्निहोत्र नित्य कर्म के रूप में करने का अनुशासन वेदों में प्राप्त होता है। इसीलिए यज्ञ कहने मात्र से ही सर्वप्रथम अग्निहोत्र का स्मरण आता है और उस अग्निहोत्र याग के मुख्य देवता अग्नि ही हैं। क्यों? अग्निहोत्र याग में दो आहुति दी जाती है, एक सायंकाल में और एक प्रातः काल में। अग्निहोत्र का प्रारंभ सायंकाल के आहुति से होती है। सायंकाल के अग्निहोत्र के देवता अग्नि हैं और प्रातःकाल के अग्निहोत्र के देवता सूर्य हैं। अतः चूँकि प्रारंभ सायंकाल से अग्निहोत्र का होता है, इसीलिए उसके देवता अग्नि हैं और अतएव अग्निहोत्र का स्मरण करने मात्र से अग्नि देवता भी स्मरण में आ जाते हैं। यास्क के अनुसार, जो कि मैंने आपको बताया कि महर्षि यास्क निर्वचन शास्त्र के महान विद्वान हैं, उन्होंने निरुक्त नाम के निर्वचन ग्रंथ की रचना की है। उनके अनुसार अग्नि ही एकमात्र देव है और वही विविध रूपों में विख्यात होता है। वही इंद्र, वरुण, मरुत इत्यादि विभिन्न नामों से विख्यात है। जैसा कि ऋग्वेद में भी एक मंत्र आया है, अग्निम यमम मातरिश्वान माहुः, इस प्रकार के से अग्नि को ही विविध नामों से जाना जाता है। और भी यास्क ने निरुक्त में लिखा कि महाभाग्या देवता अनेक नामों से विख्यात हो जाते हैं। देवता ऐश्वर्य संपन्न हैं, अनेक ऐश्वर्यवान हैं, अतः अपने ऐश्वर्य के प्रभाव से कर्मानुसार विविध रूपों को प्राप्त होते हैं। महाभाग्यात देवतायाः एकस्यापि बहूनि नामधेयानि भवन्ति। इस प्रकार यास्क का वचन निरुक्त में प्राप्त होता है। पुनः अग्नि का स्वरूप और बताते हुए लिखते हैं, मनुष्यों को ऐहिक एवं आमुष्मिक फल प्रदान करने का साधन यज्ञों को बताया गया है और यागों में अभीष्ट देवताओं को उद्देश्य करके हविष प्रदान करने से यजमान को तदनुकूल फलों की प्राप्ति निश्चित रूप से होती है और वे याग अग्निसाध्य ही हैं। जैसा कि अग्नि के निर्वचन में यास्क ने कहा, अग्रम यज्ञेषु प्रणीयते। यज्ञादि कार्य में सबसे प्रथम आह्वान अग्नि का किया जाता है। अतएव अग्निसाध्य ही याज्ञ हैं और उन यागों में विविध रूप से हवि प्रदान करने के पश्चात यजमान को उनके अभीष्ट की स्वतः प्राप्ति बताई जाती है और अतएव अग्नि साध्य ही सभी याग होते हैं। अतः अग्नि सर्वाधिक वंदनीय देवता यजमानों के लिए हैं। वैदिक ग्रंथों में कुछ इस प्रकार अग्नि का स्वरूप प्राप्त होता है। अग्नि के केश उनके ज्वाला हैं। अग्नि की जो ज्वालाएँ हैं वे उनके केश के रूप में शास्त्रों में बताए गए हैं। और अग्नि के जो दांत हैं, दंत, वह हिरण्मय हैं।
पुनः अग्नि के जिह्वा पर आश्रित होकर अन्य देवतागण हवि प्राप्त करते हैं। क्यों? क्योंकि कहा अग्निर्वै देवानां मुखम, देवताओं का मुख अग्नि को ही कहा गया है। हम प्रज्वलित अग्नि में आहुति प्रदान करते हैं तो अग्नि की ज्वाला देदीप्यमान रहती है उस समय। उन देदीप्यमान ज्वालाओं में ही हम आहुति प्रदान करते हैं और वही आहुति तत्त देवताओं तक हमारी भक्ति के साथ प्राप्त होती है। पुनः उन देवताओं से जो हमारे हवियों को प्राप्त करते हैं देवता, उन देवताओं से हमें हमारे अभीष्ट की प्राप्ति सद्य हो जाती है। अतएव शास्त्रों में कहा गया कि अग्नि के जिह्वा पर आश्रित होकर अन्य सभी देवतागण हवि प्राप्त करते हैं। अग्निर्वै देवानाम मुखम इत्यादि। पुनः एक मंत्र में अग्नि को वृषभ के रूप में कहा गया है, कामनाओं को प्रदान करने वाले के रूप में कहा गया है। अग्नि के स्वरूप के विषय में यह एक मंत्र सर्वाधिक प्रचलित है वेदों में। यह मंत्र इस प्रकार है, चत्वारि शृंगा त्रयो अस्य पादा द्वे शीर्षे सप्तहस्तासो अस्य त्रिधा बद्धो वृषभोरो रवीति महो देवो मर्त्याम आविवेशा। इस मंत्र में भी अग्नि को वृषभ कहा गया। वो अनेक प्रकार के कामनाओं को पूर्ति करने वाला है। ऐसा अग्नि का स्वरूप वेदों में प्राप्त होता। और इस प्रकार हम इस पाठ में मूल रूप से पढ़ते हैं कि अग्नि यज्ञ में सभी देवताओं को आह्वान करता है तथा वह यज्ञों का पुरोहित है और अग्नि प्राचीन एवं आधुनिक ऋषियों के द्वारा स्तुत्य है और अग्नि से यजमान विविध धनों को प्राप्त कर वर्धमान होते हैं, अर्थात यजमानों को अग्नि के द्वारा अनेक प्रकार के पशु रूप धन, प्रजा रूप धन, अन्न रूप धन प्राप्ति कराई जाती है और उन्हीं धनों के द्वारा यजमानों की श्री वृद्धि होती है, यजमानों का कल्याण होता, यजमान के प्रजाओं की वृद्धि होती है। सर्वतोभावेन अग्नि के द्वारा प्राप्त धन से यजमान के कल्याण संपन्न होते हैं। पुनः अग्नि राक्षसादि के द्वारा अहिंसित यज्ञों का संरक्षक है और अग्नि कर्म फलों का प्रकाशक एवं यज्ञशाला में वृद्धि को प्राप्त करने वाला होता है। अर्थात अग्नि हमारे कर्मों को प्रकाश के रूप में प्रसरित करने वाला है। हमारे सभी कर्मों को जानने वाला अग्नि है। हमारे कर्मों को जान करके हमारे कर्मों के अनुसार हमें तदनुकूल फल प्राप्त कराने वाले अग्नि हैं और वे अग्नि अपने यज्ञागारों में जहाँ गार्हपत्य, आहवनीय, दक्षिणाग्नि इत्यादि के रूप में विविध कुंडों में अग्नि उपस्थित रहते हैं, ऐसे यज्ञशालाओं में अग्नि हमारे द्वारा दिए जा रहे हविः को प्राप्त कर वर्धमान होने वाले हैं। तो इस प्रकार अग्नि को इन पाठ में, Agni suktam में अग्नि के बारे में बताया गया कि देवताओं का होता है अग्नि, यज्ञों का पुरोहित है और यजमान का कल्याण करने वाला है। अग्नि की स्तुति प्राचीन महर्षियों ने भी विविध मंत्रों के द्वारा की, आधुनिक विद्वानों ने भी अग्नि की स्तुति विविध मंत्रों के द्वारा किया है और यजमान का कल्याण सर्वतोभावेन अग्नि ही करने वाला है। तो इस प्रकार हम Agni suktam में अग्नि के विविध स्वरूपों को पढ़े। पुनः अग्रिम पाठ में धन्यवाद।